आज का सुविचार, अपनी क्षमताओं को जानकर और उनमें यकीन करके ही हम एक बेहतर भविष्य और एक बेहतर राष्ट्र का निर्माण कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल examguru में। दोस्तों, आज मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए सामान्य ज्ञान के 100 अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आने वाली परीक्षाओं जैसे NTPC, Group D, SSC और अन्य सरकारी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। आज के इस वीडियो का टारगेट स्कोर दोस्तों रहेगा पिचासी प्रश्न। मतलब अगर आपके 100 में से पिचासी प्रश्न सही होते हैं तो आपकी तैयारी बिल्कुल ठीक चल रही है, और अगर आपके नंबर कम आते हैं दोस्तों तो आपको तैयारी बढ़ाने की सख्त ज़रूरत है। आप भी हमारे साथ कमेंट्स बॉक्स में प्रश्नों का उत्तर देते चलिए और अंत में बताइए कि आपको आपका कितना स्कोर रहा है। ये सभी वीडियो दोस्तों, सॉरी सभी प्रश्न वही हैं जो रेलवे की पूर्व परीक्षाओं में पूछे गए हैं, इसलिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपका कोई प्रश्न छूट न जाए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप टेलीग्राम चैनल पे जा सकते हैं, जिसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न नंबर एक, राजेंद्र चोल द्वारा किए गए बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था? राजेंद्र चोल द्वारा किए गए बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था दोस्तों? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, महिपाल प्रथम। महिपाल प्रथम था। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा शहर नहरों का शहर कहलाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C, Venice. Venice को नहरों का शहर कहते हैं या नहरों का शहर या कैनाल सिटी भी कहते हैं। प्रश्न नंबर तीन, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, नागर शैली में। भुवनेश्वर और पुरी जो उड़ीसा राज्य में स्थित मंदिर है वह नागर शैली में निर्मित है। प्रश्न नंबर चार, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, म्यांमार में। म्यांमार या हिमालय का पूर्वी भाग म्यांमार में है, जिसे वहां पर अराकान योमा के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर पाँच, तीन ऋण में से शामिल नहीं है। देव ऋण, पितृ ऋण, ऋषि ऋण, मातृ ऋण। तो इसमें से कौन सा शामिल नहीं है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, मातृ ऋण। प्रश्न नंबर छह, जोहान्सबर्ग विख्यात है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, स्वर्ण खनन हेतु। जोहान्सबर्ग जो दक्षिण अफ्रीका में स्थित देश में है, जो स्वर्ण उत्खनन के लिए जाना जाता है। प्रश्न नंबर सात, गैर राज, राजनीतिक संगठन भारतीय किसान यूनियन किस राज्य में सक्रिय है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, Uttar Pradesh. यह एक गैर राजनीतिक संगठन है जो किसानों की मांगों के अनुसार कार्य करता है। प्रश्न नंबर आठ, प्रधान प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ग्रीनविच रेखा। जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है, इसे प्रधान मध्याह्न रेखा के नाम से भी जाना जाता है और यहीं से विश्व के समयों का निर्धारण होता है। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लोथल।
लोथल हड़प्पा कालीन एक स्थल है जो गुजरात राज्य में स्थित है। प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में से किस जलवायु की उत्पत्ति स्थायी हवाओं के स्थानांतरण के कारण होती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मानसूनी। मानसूनी जलवायु की उत्पत्ति स्थायी हवाओं के स्थानांतरण के कारण होती है। प्रश्न नंबर ग्यारह, मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना किस युद्ध में हुमायूं को मिली विजय के फलस्वरूप? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, सरहिंद के युद्ध में। सरहिंद का युद्ध जो शेरशाह सूरी के राज्य और हुमायूं के बीच हुआ था, उसके तहत मुगल सत्ता पुनर्स्थापित हुई। प्रश्न नंबर बारह, पनामा जलडमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, हम्बोल्ट ने। हम्बोल्ट ने पनामा जलडमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था। दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। साथ ही आप भी कमेंट्स बॉक्स में प्रश्नों का उत्तर देते चलिए। तो बढ़ते दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तेरह, संयुक्त राज्य अमेरिका की किस पहाड़ी को पृथ्वी की सबसे धनी पहाड़ी कहा जाता है? संयुक्त राज्य अमेरिका या अमेरिका की किस पहाड़ी को पृथ्वी की सबसे धनी पहाड़ी कहा जाता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है बूटे की पहाड़ी। यह खनिज संपदा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। प्रश्न नंबर चौदह, निम्नलिखित में से किस भाषा में द इंडियन ओपिनियन पत्र नहीं छपा जा? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, तमिल में। इंडियन ओपिनियन अंग्रेजी, गुजराती और उर्दू में छपता था, तमिल में नहीं। प्रश्न नंबर पंद्रह, किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध के तहत मुगल राज्य के नींव पड़ी। प्रश्न नंबर सोलह, भारत में प्रथम बार सैनिक शासन व्यवहार व्यवहार में लाया गया। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ग्रीकों द्वारा। भारत में प्रथम बार सैनिक शासन किसके द्वारा लाया गया? तो यह लाया गया ग्रीकों या यवनों के द्वारा। प्रश्न नंबर सत्रह, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, खरोष्टी। प्राचीन भारत में खरोष्टी लिपि जो है वह दाईं दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है। प्रश्न नंबर अठारह, जॉर्ज ऑकलैंड ने सर्वप्रथम भारत में 1855 ईस्वी के किस स्थान पर जूट मिल स्थापित कर की थी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, रिस्का में। रिस्का में जॉर्ज ऑकलैंड ने 1855 में एक जूट मिल स्थापित की थी। प्रश्न नंबर 19, भारत में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया गया? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ उनसाठ से। उन्नीस सौ उनसाठ ईस्वी से भारत में पंचायती राज का प्रारंभ हुआ। प्रश्न नंबर 20, भारत में किस प्रकार के रासायनिक उर्वरकों की खपत सर्वाधिक है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, नाइट्रोजनीकरण।
नाइट्रोजनीकृत उर्वरकों या रासायनिक उर्वरकों की खपत सर्वाधिक है। प्रश्न नंबर 21, भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून के कारण होती है? तो यह दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण होती है। प्रश्न नंबर 22, अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बौद्ध धर्म। अजंता की गुफाओं में जो चित्रकारी की गई है उसका विषय वस्तु बौद्ध धर्म से संबंधित है। प्रश्न नंबर 23, भारत में 2001 से 2011 में साक्षरता में वृद्धि दर है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, आठ दशमलव दो प्रतिशत। प्रश्न नंबर 24, कौन सा मेघ वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर निर्मित होता है? इनमें से कौन सा मेघ है जो वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर रहता है? तो यह है पछाब मेघ, ऑप्शन नंबर ए, पछाब मेघ। प्रश्न नंबर 25, प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति से संबंधित भू अवतलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, डार्विन ने। प्रवाल भित्तियों की उत्पत्ति के संबंध में भू अवतलन सिद्धांत डार्विन ने दिया था। प्रश्न नंबर 26, हरियाणा राज्य के महेंद्रगढ़ जिला का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, नारनौल में। प्रश्न नंबर 27, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रारंभ प्रभावित नहीं था? इनमें से कौन सा क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, चित्तौड़गढ़। प्रश्न नंबर 28, सबसे बड़ा हिमनद इनमें से कौन सा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, रुंडन। रुंडन सबसे बड़ा हिमनद है। प्रश्न नंबर 29, संघ लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन किसको सौंपता है? संघ लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन किसको सौंपता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति को। और संघ लोक सेवा के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। प्रश्न नंबर 30, राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है? राज्यसभा में राज्यों का प्रतिनिधित्व किस बात पर निर्भर करता है दोस्तों? इसका सही जवाब है राज्य की जनसंख्या पर। प्रश्न नंबर 31, दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहा जाता है? दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्रों में पाए जाने वाले वनों को क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मैंग्रोवन। मैंग्रोवन दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं, जैसे गुजरात, पश्चिम बंगाल का सुंदरवन, ये प्रमुख मैंग्रोवन वाले क्षेत्र हैं। प्रश्न नंबर 32, भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल कुआं कहाँ खोदा गया था? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, Digboi, Assam में। भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल कुआं डिगबोई असम में खोदा गया था। प्रश्न नंबर 33, पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है। पृथ्वी सूर्य से अपनी अधिकतम दूरी पर होती है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ पैंसठ दशमलव दो पाँच दिन में। प्रश्न नंबर 34, निम्नलिखित में से उच्च न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Leeladhar Seth, Himachal Pradesh. उच्च न्यायालय की सबसे पहली महिला न्यायाधीश नियुक्त की गई थी लीलाधर सेठ, हिमाचल प्रदेश में। प्रश्न नंबर पैंतीस, भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। भारत में गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C, Uttar Pradesh, जबकि प्रति हेक्टेयर उत्पादन में पंजाब का प्रथम स्थान है। प्रश्न नंबर छत्तीस, ना, नागानंद का, नागानंद की रचना किसने की थी या नागानंद का रचनाकार कौन है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, हर्षवर्धन। प्रश्न नंबर सैंतीस, महाद्वीपीय मग्न तट तथा गहरे सागरीय मैदान के मध्य स्थित होता है। महासागरीय या महाद्वीपीय मग्न तट और गहरे सागरीय मैदान के मध्य स्थित क्या होता है दोस्तों? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, महाद्वीपीय मग्न ढाल। प्रश्न नंबर अड़तीस, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता था दोस्तों? इसका सही जवाब है option number D, Mahadev Govind Ranade. Mahadev Govind Ranade को या एम जी रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। प्रश्न नंबर उनचालीस, निम्नलिखित में से किसे कुछ विचारकों ने प्रच्छन्न बौद्ध की संज्ञा दी है? निम्न में से किसे कुछ विचारकों ने प्रच्छन्न बौद्ध कहा है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, शंकराचार्य को प्रच्छन्न बौद्ध की संज्ञा दी है। प्रश्न नंबर चालीस, सैनिक संगठन खालसा दल की स्थापना किसने की थी? सैनिक संगठन खालसा दल की स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कर्पूर सिंह ने। सिख धर्म के संबंधित है, कर्पूर सिंह ने सैनिक संगठन खालसा दल की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर इकतालीस, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है दोस्तों? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, राज्यसभा में। राज्यसभा में अध्यक्ष सदन का सदस्य नहीं होता है और राज्यसभा का सभापति या अध्यक्ष होता है वह उपराष्ट्रपति होता है, जो उस सभा का सदस्य नहीं होता है। प्रश्न नंबर बयालीस, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस जिले से हुई थी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, नागौर जिले से। राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई थी। प्रश्न नंबर तिरतालीस, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, भारत की संप्रभुता भारत की जनता में निहित है। प्रश्न नंबर चौवालीस, भारत के पहले मजदूर मजदूर संघ बम्बई मिल हेल्थ एसोसिएशन 1890 की स्थापना किसने की थी? इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, Narayan Meghaji Lokhande ने। नारायण मेघाजी लोखंडे ने पहले मजदूर संघ बम्बई मिड मिल हेड्स की एसोसिएशन की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर 45, विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन है। विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक है, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, भारत।
प्रश्न नंबर छियालीस, बिरहो का शाब्दिक अर्थ क्या है? बिरहो का शाब्दिक अर्थ क्या है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, जंगल का आदमी। बिरहो का शाब्दिक अर्थ है जंगल का आदमी और बिरहो नृत्य भी होता है। प्रश्न नंबर सैंतालीस, राज्यसभा के उपसभापति का निर्वाचन कौन करता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, राज्यसभा के सदस्य। राज्यसभा के सदस्यों में से ही राज्यसभा का उपसभापति उपसभापति निर्वाचित किया जाता है। प्रश्न नंबर अड़तालीस, नाथपा झाकरी परियोजना, नाथपा झाकरी परियोजना किस राज्य में है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B, Himachal Pradesh में नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना है। प्रश्न नंबर उनपचास, विश्व की गेहूँ मंडी के नाम से कौन सा नगर जाना जाता है? विश्व की गेहूँ मंडी के नाम से कौन सा नगर जाना जाता है? तो इसका सही जवाब दोस्तों option number C, Winnipeg. Winnipeg जो कनाडा का एक शहर है, यह विश्व की गेहूँ मंडी के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर पचास, हरियाणा में मोतीलाल नेहरू खेलकूद स्कूल स्थित है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, राई सोनीपत में। प्रश्न नंबर इक्यावन, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय हरियाणा के किस जिले में है? तो इसका सही जवाब है रोहतक में, ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न नंबर बावन, किस संसदीय समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? इनमें से किस समिति को या संसदीय समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लोक लोक लेखा समिति। लोक सेवा या लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है। प्रश्न नंबर तिरपन, जम्मू कश्मीर का सदर ए रियासत पदनाम कब बदलकर राज्यपाल कर दिया गया? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, 1965 में। 1965 में जम्मू कश्मीर का सदर ए रियासत पद बदलकर राज्यपाल कर दिया गया। प्रश्न नंबर चौवन, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ आदि ग्रंथ कौन कहा जाता है या कौन सा वेद कहा जाता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, सामवेद। सामवेद में भारतीय नृत्य और संगीत की ज्ञान का वर्णन किया गया है। प्रश्न नंबर पचपन, ओराव जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है option number C, Jharkhand. Oraon जनजाति झारखंड राज्य से संबंधित है। प्रश्न नंबर छप्पन, निम्न में से कौन विभिन्न विषयों पर चर्चा के लिए समय पर निर्धारित समय का निर्धारण करता है या करती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, कार्य सलाहकार समिति। कार्य सलाहकार समिति विभिन्न चर्चाओं पर समय का निर्धारण करती है। प्रश्न नंबर सत्तावन, किसने कहा था तिलक भारतीय अशांति के जनक है? किसने कहा था कि तिलक भारतीय अशांति के जनक है या तिलक के कारण भारत में अशांति फैल रही है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, V Sirol ने। वी सिरोल ने भारत तिलक को या बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा। प्रश्न नंबर अट्ठावन, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण होता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, काली मिट्टी। लावा के प्रवाह से काली मिट्टी का निर्माण होता है और मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान क्षेत्र में फैला मालवा का पठार काली मिट्टी का प्रमुख स्रोत है। प्रश्न नंबर उनसाठ, कोयला की कौन सी किस्म भूरा कोयला के नाम से जानी जाती है? इनमें से कोयले की कौन सी किस्म भूरे कोयले के नाम से जानी जाती है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, लिग्नाइट कोयला। प्रश्न नंबर साठ, वर्ष 1914 ईस्वी में केरल में ना, नायर सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पचनाथ पिल्लई ने। पचनाथ पिल्लई ने 1914 में केरल में नायर सोसाइटी की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर इकसठ, जर्मनी का सबसे महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र कौन सा है? जर्मनी का सबसे महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, वेस्टफोलिया क्षेत्र। वेस्टफोलिया क्षेत्र जर्मनी का सबसे प्रमुख कोयला क्षेत्र है, साथ ही रूर प्रदेश भी कोयले के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर बासठ, अजंता की गुफाओं में किन गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में हुआ? अजंता की गुफाओं में किन गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में हुआ? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, गुफा नंबर 16, 17 और 19 अजंता की गुफाएं जो है उनमें गुप्त काल से संबंधित है। प्रश्न नंबर तिरसठ, जादूगुड़ा निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? जादूगोड़ा खान जो है किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर डी, यूरेनियम उत्पादन के लिए। ये यूरेनियम की खान है, यह झारखंड में स्थित है। प्रश्न सॉरी झारखंड में स्थित है। प्रश्न नंबर चौसठ, प्राचीन काल में कलिंगा का महान शासक कौन था? प्राचीन काल में कलिंगा का महान शासक कौन था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, खानवेलकर। राजा खानवेलकर कलिंगा का शासक था और यह उड़ीसा में है। प्रश्न नंबर पैंसठ, पंजाब में कौन सा स्थल होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? पंजाब में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लुधियाना। प्रश्न नंबर छाछठ, मोर्चा कहवा कहाँ पाई जाती है? मोचा कहवा कहाँ पाई जाती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, कॉफी। मोचा कहवा कहाँ पाई जाती है? कॉफी को कहते हैं। प्रश्न नंबर सड़सठ, संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित भाषाओं की संख्या कितनी है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बाईस। मूल संविधान में चौदह भाषाओं को वर्णित किया गया था और समय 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 पर संविधान संशोधन द्वारा वर्तमान में भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं का वर्णन है। प्रश्न नंबर अड़सठ, कुकी जनजाति के लोग रहते हैं, कुकी जनजाति के लोग रहते हैं, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मणिपुर में। प्रश्न नंबर उनसत्तर, निम्नलिखित में से किस प्रकार के ज्वालामुखी में सर्वाधिक विस्फोटक उद्गार होता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पिलियन युग। पिलियन तुल्य जो ज्वालामुखी होते हैं उनमें विस्फोटन सर्वाधिक होता है। प्रश्न नंबर सत्तर, अमेरिका कृषि का हृदय या अमेरिकी कृषि का हृदय और विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कृषि प्रदेश है, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मक्के की रोटी। प्रश्न नंबर इकहत्तर, सामान्यतः पंचायत समिति, सामान्यतः पंचायत समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, सभी प्रकार के। पदेन सदस्य होते हैं, सहयोगी सदस्य होते हैं और सहयोजी सदस्य होते हैं। प्रश्न नंबर बहत्तर, भारत के प्रधानमंत्री का पद है, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, संविधान द्वारा सृजित।
प्रश्न नंबर तिहत्तर, युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन होना चाहिए। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, एक महीने के भीतर या एक महीने के अंतराल में युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण हुई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनुमोदन मिलना चाहिए। प्रश्न नंबर चौहत्तर, राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार निम्न में से किसको है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार राष्ट्रपति को है और राष्ट्रपति राज्य राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। प्रश्न नंबर पिचहत्तर, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर छिहत्तर, मुद्रास्फीति की उच्च दर और बेरोजगारी की उच्च दर की एक साथ उपस्थिति को क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B, stagflation. Stagflation मुद्रा की उच्च दर, मुद्रास्फीति की उच्च दर और बेरोजगारी की उच्च दर को कहते हैं। प्रश्न नंबर सतहत्तर, भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उत्तर प्रदेश। प्रश्न नंबर अठहत्तर, भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद नियुक्त, प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, कितनी ही बार, कितनी ही बार भारत का प्रधानमंत्री बन सकता है। प्रश्न नंबर उनासी, भारतीय जूट उद्योग के लिए प्रमुख या मुख्य प्रतिद्वंदी कौन है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बांग्लादेश। प्रश्न नंबर अस्सी, पनियान तथा इरुला जनजातियां किस राज्य में निवास करती है? पनियान और इरुला जनजाति किस राज्य में निवास करती है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है केरल राज्य। प्रश्न नंबर अस्सी का सही जवाब है केरल राज्य। प्रश्न नंबर इक्यासी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक परिव्यय किस भाग पर किया गया? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, परिवहन और संचार पर। प्रश्न नंबर बयासी, भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक सफल रही। भारत में हरित क्रांति सर्वाधिक सफल रही, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, गेहूं और चावल के उत्पादन से। प्रश्न नंबर तिरासी, निम्नलिखित नदी युग्मों में से कौन ज्वारदमुख का निर्माण करती है या एस्चुरी का निर्माण करती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, नर्मदा और ताप्ती एस्चुरी का निर्माण करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौरासी, दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात थे? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D, C F Andrews. C F Andrews को दीनबंधु के नाम से जाना जाता है। प्रश्न नंबर पिचासी, वर्तमान समय में देश में राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी है? वर्तमान समय में देश में राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी आठ। वर्तमान में राष्ट्रीय दलों की संख्या कुल आठ है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छियासी, कृषि किस प्रकार के मानवीय मानवीय आर्थिक क्रिया है? कृषि किस प्रकार के मानवीय आर्थिक क्रिया है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक क्षेत्र की। प्रश्न नंबर सत्यासी, गोलकुंडा कहाँ अवस्थित है? गोलकुंडा की खान कहाँ अवस्थित है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है हैदराबाद में। प्रश्न नंबर अट्ठासी, भारत में सबसे ज्यादा ताप विद्युत उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B Maharashtra. Maharashtra में सबसे ज्यादा ताप विद्युत उत्पादन किया जाता है। प्रश्न नंबर उनब्बे, बौद्ध ग्रंथ पिटकौ की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में हुई है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पाली भाषा में। बौद्ध ग्रंथों की रचना पाली भाषा में हुई है। प्रश्न नंबर नब्बे, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी गुजरात राज्य की। गुजरात राज्य की सबसे लंबी तटरेखा है। प्रश्न नंबर इक्यानवे, किस राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या सबसे कम है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A Jammu Kashmir में। प्रश्न नंबर बानवे, कबीर के गुरु कौन थे? कबीरदास के गुरु कौन थे? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी रामानंद। प्रश्न नंबर तिरानवे, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात नहीं गुजरता है। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात किस राज्य से नहीं गुजरता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी केरल से, जबकि मध्य प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र जैसे छह राज्यों से होकर गुजरता है। प्रश्न नंबर चौरानवे, त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की थी? त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की थी दोस्तों? जिसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए वत्सराज ने। प्रश्न नंबर पंचानवे, ग्राम पंचायत की आय का स्रोत क्या है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मेला एवं बाजार कर। मेला एवं बाजार कर ग्राम पंचायत द्वारा वसूल किए जाने वाले कर है और यह ग्राम पंचायत की आय के स्रोत है। प्रश्न नंबर छियानवे, भारत की राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का सबसे कम योगदान है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक क्षेत्र का। सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत ही जीडीपी में प्राथमिक क्षेत्र की हिस्सेदारी है। प्रश्न नंबर संतानवे, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च शिखर है? निम्न में से कौन भारत का सर्वोच्च शिखर है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कंचनजंगा। प्रश्न नंबर अंठानवे, विजयनगर के किस शासक ने विवाह कर जैसी अलोकप्रिय करों को समाप्त किया था? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कृष्णदेवराय ने। विजयनगर के कृष्णदेवराय ने विवाह कर को समाप्त किया था। प्रश्न नंबर निन्यानवे, तमिल भाषा के शिल्पाधिकारम और मणिमेखलई नामक गौरव ग्रंथ किससे संबंधित है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हिंदू धर्म से। प्रश्न नंबर सौ, किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? किसी राज्य की विधानसभा में कितने सदस्य हो सकते हैं दोस्तों? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, 500 अधिकतम सदस्य हो सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो समाप्त हुआ। इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। साथ ही कमेंट्स बॉक्स में हमें बताएं कि आपका सौ में से कितने नंबर आए हैं। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।